अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मश्क नंबर 7.1 7.1 मश्क जो है आज इसको देखते हैं अपन लोग। तो सबसे पहले हम इसको इधर कर लें। हम्म ओके। मश्क नंबर 7.1 में जो सवाल है वो कुछ इस ऐसे है कि दर्ज ज़ैल नुकात इनके मुहद्दिदीन की बिना पर किस रुबा में या किस महवर पर, उसके बाद सवाल है क्वेश्चन मार्क है, यानी किस महवर पर वाक़ हैं, लिखिए, वो लिखना है अपने को। तो सबसे पहले जो ये सवाल में जो मेन चीज़ है वो ये है कि दर्ज ज़ैल नुकात, ज़ैल यानी नीचे, नीचे के नुकात मतलब ये सारे नुकात जो ये दिए हैं अलग अलग नुकात, ये नुकात, उससे अपने को समझ में ये आया कि ये A B K D E F G H M N D और क्यू जो है ये नुकात हैं। आगे पढ़ते हैं, ये नुकात उनके मुहद्दिदीन, एक चीज़ ये पता चली मुहद्दिदीन जो है, ये एक वर्ड ये आया की बिना पर, की बुनियाद पर, किस रुबा में, किस मुरब्बे में या किस महवर पर वाक़ हैं। तो यहाँ पे तीन बहुत इम्पोर्टेंट, चार इम्पोर्टेंट चीज़ें, नुकात, मुहद्दिदीन, रुबा और महवर। नुकात तो हम समझ गए, वो तो सवाल में ही दिया हुआ ये सारे नुक्ते हैं। अब देखते हैं मुहद्दिदीन क्या होता है, रुबा क्या होता है और महवर क्या होता है। तो ये जो नुक्ते यहाँ पे दिए हुए हैं, जैसे पहला नुक्ता यहाँ पे दिया हुआ है अपने को ए माइनस थ्री टू, तो अपने को समझ में आ गया है कि ये तरसीमी कागज़ पे बनेगा। B minus five minus two, उसी तरीके से ये सारे सब के सब। तो ये नुक्ते अपने तरसीमी कागज़ पे बनेंगे। अब अपन लोग सबसे पहले देख लेते हैं कि नुकात तो अपने को समझ में आ गया, अब आगे समझ लेते हैं मुहद्दिदीन क्या होता है, रुबा क्या होता है और महवर क्या होता है। तो मुहद्दिदीन की बुनियाद पर अब ये पहला पहली मिसाल ले लेते हैं, जैसे नुक्ता ए है पहला वाला, उसका दिया हुआ है अपने को उसकी value minus three comma two.
तो इसके अंदर ये ए जो है, ये नुक्ता है, ये नुक्ता हो जाता है। मुहद्दिदीन जो होता है वो ये होता है, ये ये माइनस थ्री और ये टू, ये जो वैल्यू है इनको अपन लोग क्या बोलते हैं, ये मुहद्दिदीन होते हैं। मुहद्दिदीन यानी कि उनके अदद से बना है मुहद्दिदीन। उसके बाद में ये अपना नुक्ता हल हो गया, मुहद्दिदीन समझ गए, मुहद्दिदीन किसको कहते हैं। अच्छा, की बुनियाद पर अपने ये दो चीज़ों के नुकात के मुहद्दिदीन की बुनियाद पर, यानी इनके बुनियाद पर अपने को क्या पता लगाना है कि वो किस रोबा में या किस महवर पर वाक़ हैं। तो ये रोबा और महवर क्या है वो देख लेते हैं। जब भी अपन लोग तरसीम अपन लोग जब बनाते हैं तो पहले भी, पहले के वीडियो में भी देखे थे कि जब भी तरसीम अपन बनाते हैं तो क्या करते हैं, सबसे पहले एक ऐसा ख़त खींचते हैं और बीच से एक ऐसा ख़त खींचते हैं, है ना। ये ख़त को बोल देते हैं कि ये एक्स महवर है, ये ख़त को बोल देते हैं कि ये वाई महवर है, ठीक। ऐसे ही करते हैं तरसीम का क्वेश्चन हल। अच्छा, उसके बाद में आगे क्या करते हैं अपन लोग, हर तरसीम के पेपर क्वेश्चन में एक्स महवर पे इस तरफ जो है उसको अपन लोग क्या बोल देते हैं, ये पहली मोटी वाली लाइन वन हो जाती है, ये टू हो जाती है, थ्री हो जाती है, फोर हो जाती है, आगे जितना आगे जितना लंबा रहेगा वैसे ही चले जाता है नंबर अपना, और यहाँ पे ये ज़ीरो हो जाता है। अच्छा, और इसी एक्स महवर पे पीछे की तरफ इसको माइनस वन बोल देते हैं, इसको माइनस टू बोल देते हैं, इसको माइनस थ्री, इसको माइनस फोर, आगे ऐसा जितना लंबा चाहे अपन लोग बोल देते हैं। ओके, वैसे ही यहाँ पे ऊपर ये वाई महवर पे ऊपर की तरफ ज़ीरो से ऊपर इसको वन, इसको टू, इसको थ्री, फोर आगे बोलते चले जाते हैं। नीचे की तरफ minus one, minus two, minus three बोलते चले जाते हैं, ठीक। अच्छा, अब अगर अपन वाई महवर और एक्स महवर का ये जो पूरा अपन जो बनाते हैं, इसमें गौर से देखें तो ये दोनों लाइनें जहाँ पे क्रॉस कर रही हैं, एक्स महवर और वाई महवर, यहाँ पे अपने को ना चार मुरब, एक ऐसे फर्जी मुरब्बे भी मिल रहे हैं। मिसाल के तौर पे देखो, ये ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये ऐसा अगर इसको ऐसा देखें, ये हल्की हल्की लाइन हम ऐसी ड्रॉ कर रहे हैं, झूठी लाइन है, फर्जी लाइन, तो देखें तो यहाँ पे एक मुरब्बा मिल रहा है अपने को, ये एक मुरब्बा है, ठीक, ये मुरब्बा एक ऐसा मिल रहा है, है नहीं, फ़र्ज़ कर रहे हैं कि ये इधर एक मुरब्बा है। वैसे ही देखो ये यहाँ पे, यहाँ पे जो कटिंग करने के बाद में इस तरफ भी एक अपने को ये एक ऐसा डब्बा मिल रहा है, ये डब्बे को अपन बोल दिए ये भी एक मुरब्बा है बोल दिए। वैसे ही यहाँ पे बोल दिए कि ये भी एक मुरब्बा है और एक यहाँ पे भी एक फ़र्जी मुरब्बा है।
ठीक है? अब ये यहाँ पे देखो, एक, दो, तीन, चार फर्जी मुरब्बे मिल रहे हैं। इनको अपन लोग नाम भी दे देते हैं ना, ये मुरब्बा वन हो गया, ये मुरब्बा टू हो गया, ये मुरब्बा थ्री हो गया, ये मुरब्बा फोर हो गया। समझ रहे हो? तो ये जो एक्स महवर वाई महवर जहाँ पे कट किए, कट करने के बाद में अपने को फर्जी से चार मुरब्बे मिले और उनको हमने नाम भी दे दिए वन टू थ्री फोर। ठीक। सवाल में क्या पूछ रहा है कि वो कौन से की बुनियाद पर किस रोबा में वाक़ है? इसको मुरब्बा नहीं बोल रहा है, वो रोबा बोल रहा है। रोबा यानी भी मुरब्बा ही होता है। किस रोबा में वाक़ है? यानी अपने को क्या बताना है कि रोबा वन में है कि टू में है कि थ्री में है कि फोर में है? यही अपने को बताना है कि नुक्ते जो हैं, जैसे नुक्ता ए, वो यहाँ के रोबा वन में आता है कि फिर यहाँ पे यानी वो आ रहा है कि टू पे आ रहा है कि थ्री पे कि फोर पे आ रहा है? ठीक है, ये बताना है। अच्छा किस रोबा में है? दूसरा चीज़ क्या है, अगर वो रोबा पे नहीं है तो किस महवर में? कभी कभी क्या नुक्ता क्या रोबा में नहीं हो के, यानी यहाँ पे इधर किधर नुक्ता हो सकता है, यहाँ पे किधर तो भी हो सकता है नुक्ता, यहाँ पे भी किधर रोबा में हो सकता है, यहाँ किधर तो भी आ सकता है नुक्ता, यहाँ पे भी किधर तो भी आ सकता है, लेकिन हो सकता है कि यहाँ भी हो, है ना, महवर पे भी आ सकता है। कभी कभी होता है ना कि महवर पे नुक्ते होते हैं, यहाँ पे भी हो सकते हैं। तो इसीलिए वो बोल रहा है कि किस रुबा में है या किस महवर पे, इन चीज़ का अपने को पता लगाना है। अच्छा, अब अपन मोटी मोटी अगर ये रोबा पे अगर रोबा का समझ गए हैं कंसेप्ट ये वन टू थ्री फोर का, तो इसमें अगर अपन मोटा मोटा अगर एक देखें तो एक चीज़ अपने को यहाँ पे ये समझ में आ रही है रोबा को देख के कि ये देखो रोबा वन जो है यानी मुरब्बा वन जो है, इसमें ना यहाँ पे देखो वन टू थ्री फोर आ रहा है, यानी प्लस में आ रहा है, और यहाँ पे भी वन टू थ्री फोर ये प्लस में आ रहा है, यानी इसकी इसकी दोनों अदद यानी एक्स का अदद और वाई का भी अदद इसका प्लस प्लस आ रहा है। ठीक है, यानी इसको अगर हम मुरब्बा वन को इंडिकेट करें तो हम इसको प्लस प्लस साइन लिख सकते हैं। जब यानी नुक्ते की दोनों दोनों मुहद्दिदीन, नुक्ते के किसी भी नुक्ते के दोनों मुहद्दिदीन जब प्लस प्लस हो, माइनस माइनस नहीं हो, यानी प्लस साइन प्लस में हो, ये भी प्लस में हो, तो जाहिर सी बात है वो नुक्ता जो है वो ये रुबा वन में वाक़ होगा कहीं भी। वो कैसे पता चला ये प्लस प्लस है रुबा वन? वो यहाँ से पता चला है, देखो वन टू थ्री फोर ये भी प्लस में है, ये साइड में भी देखो सब प्लस में, तो अपन समझ गए रुबा वन जो है ये प्लस प्लस है। अच्छा, रुबा टू के देखें खुसूसियत, तो इसकी इसका जो एक्स वाला आ रहा है पॉइंट वो माइनस में आ रहा है। देखो ये एक्स महवर जो है इसका ये माइनस में है, minus one, minus two, minus three, minus four, और वाई जो है वो प्लस में आ रहा है। अच्छा, इसको अगर मैं यहाँ लिख, यहाँ अपन लोग लिखें तो इसका मुरब्बा रोबा टू का एक्स जो है वो माइनस में आता है और वाई जो है वो प्लस में आता है। तो हम एक, हम इसको इस तरीके से भी कह सकते हैं कि किसी भी नुक्ते के, यानी नुक्ता ए हो, एन हो, जी हो, कोई भी हो, किसी भी नुक्ते के अगर मुहद्दिदीन माइनस प्लस ऐसे हैं, यानी पहला माइनस है दूसरा प्लस है, तो वो रोबा टू में वाक़ है। ठीक, कोई भी हो, यहाँ पे माइनस फाइव टेन कुछ भी हो और यहाँ ये प्लस हो, यानी पहला अदद, पहला मुहद्दिद माइनस हो, दूसरा मुहद्दिद प्लस हो, तो वो रोबा टेन में होगा। अच्छा, रोबा थ्री के बारे में आओ देखें, देखें कैसा वो कहाँ पे गिर रहा है। ये रोबा थ्री अपना बना था, तो यहाँ पे जितने भी नुक्ते हैं तो उनके देख लेते हैं प्रॉपर्टी। देखो एक्स महवर, उसका एक्स महवर में माइनस है वैल्यू और वाई महवर में भी माइनस है, वाई महवर भी की वैल्यू भी यहाँ पे, ये देखो ये सब माइनस है, ये सब माइनस है, माइनस वन, एक्स भी माइनस वाई भी माइनस, तो वो रोबा थ्री में बने गिरेगा नुक्ता। यानी रो मुरब्बा रोबा थ्री को अगर हम लिखें तो वो रोबा थ्री के दोनों अदद मुहद्दिद माइनस माइनस में होते हैं। ये अपने को यहाँ देख के समझ में आ गया। ठीक है, रोबा फोर को भी लगे में देख लेते हैं। रोबा फोर ये वाला बना था, रोबा फोर में देखो एक्स जो है वो प्लस में है, यहाँ पे एक्स प्लस में है और वाई जो है वो माइनस में है, ये माइनस थ्री ये सब ऐसा है ऊपर, तो ये एक्स इसका प्लस में रहे और वाई जो है माइनस में रहे तो वो रोबा थ्री में वाक़ होगा। ठीक है, तो रोबा थ्री को भी यहाँ पे लिख लेते हैं, रोबा फोर, फोर में वाक़ होगा, सॉरी फोर जो है उसका एक्स प्लस में रहेगा, वाई माइनस में रहेगा। तो ये हमारा एक समझो एक कंसेप्ट बन गया है, ये हमेशा याद रखना है। रोबा का कोई भी सवाल आएगा तो अपने को ये याद रखना है कि अगर मुहद्दिद प्लस प्लस में आएंगे किसी के भी तो वो रोबा वन में गिर रहा है नुक्ता, अगर मुहद्दिद माइनस और प्लस में, माइनस और प्लस है तो रोबा टू में गिर रहा है नुक्ता, अगर मुहद्दिद नफ़ी नफ़ी में है तो रोबा थ्री में गिर रहा है नुक्ता, अगर मुहद्दिद जमा और नफ़ी में है, पहला अदद जमा है दूसरा अदद नफ़ी में है तो रोबा फोर में गिर रहा है नुक्ता। ये यहाँ पे देखो, अगर जमा और जमा में है तो रोबा वन में गिर रहा है, अगर नफ़ी और जमा में है तो रोबा टू में गिर रहा है, अगर नफ़ी और नफ़ी में है तो रोबा थ्री में गिर रहा है, अगर जमा और नफ़ी में है तो रोबा फोर में गिर रहा है। ये अपना एक कंसेप्ट बन गया, ठीक है, वेरी इजी। अच्छा, अब यहाँ पे महवर का देख लेते हैं कंसेप्ट क्या है। महवर में क्या होता है कि देखो, कोई भी नुक्ता जो जिसका पहला, यानी अगर वो x पे कोई भी नुक्ता जब x महवर पे है, यहाँ पे कहीं भी है, जैसे यहाँ पे है ये, यहाँ पे, यहाँ, तो उसका y महवर ज़ीरो होगा, ठीक, और जो y पे होगा तो उसका x zero. यानी अगर मुहद्दिद मिसाल के तौर पे यहाँ पे हम नुक्ता h को लेते लेते हैं, नुक्ता h को, हाँ नुक्ता h को ले ले लेते हैं। नुक्ता h दिखा रहा है ज़ीरो और माइनस फाइव, तो ज़ीरो माइनस फाइव यानी x मुहद्दिद ज़ीरो है, y मुहद्दिद नफ़ी में है, x x महवर है ही नहीं, x महवर उसका ज़ीरो है और y मुहद्दिद उसका नफ़ी पाँच पे है, तो नफ़ी पाँच ये यहाँ यहाँ कहीं तो भी, तो ये यहाँ पे, ये y पे नफ़ी पाँच, तो इसका मतलब कि वो y महवर पे, क्योंकि उसका x तो ज़ीरो है, तो यहाँ से क्लियर अपने को समझ में आ जा रहा है कि y महवर का इसमें y मुहद्दिद दिया हुआ है, तो ये y महवर पे है, y महवर पे है। और अगर इसका पलट होता, मिसाल के तौर पर m, नुक्ता m जो है वो ट्वेल्व ज़ीरो है, यानी इसका x मुहद्दिद की रकम दी हुई है बारह, y मुहद्दिद ज़ीरो है, यानी वो x महवर पे है, ठीक है, वेरी इजी हो गया। अच्छा, अब अपन एक एक सवाल को देख लेते हैं, यहाँ पे एक एक नुक्ते को देख लेते हैं। चलो ठीक है, बना के फटाफट बना लेते हैं, उसके बाद में देखते हैं सवाल, एक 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 को देख लेंगे। अच्छा, ये ज़ीरो ज़ीरो कर दिए, यहाँ पे one two three four five six seven eight बना लेते हैं ना, बना लेना ज़्यादा इजी होता है, एकदम रफ रफ में कर लेने का एग्ज़ाम में, जो पीछे आंसर शीट में पीछे की तरफ में फटाफट बना देने का इसको चाहिए तो बहुत इजी हो जाता है। One minus one minus two minus three minus four minus five minus six, ये माइनस में कितना भी आगे जा सकता है। वैसे ये one two three four five six seven eight, इधर minus one minus two minus three minus four minus five minus six minus seven minus eight minus nine, चले जाने का इसको नीचे। अच्छा, नुक्ता ए बोल रहा है कहाँ पे, ए की क्या बोल रहा है वैल्यू माइनस थ्री टू, ठीक, तो ये वन, ये टू, ये मुरब्बा थ्री, ये मुरब्बा फोर। वन की हमने यहाँ से निकाला था जब ये प्लस प्लस हो, टू में माइनस प्लस हो, थ्री में माइनस माइनस हो, फोर में प्लस माइनस हो। तो नुक्ता ए पहला वाला देख रहे हैं अपन लोग, नुक्ता ए माइनस थ्री टू, उसकी रकम कितनी दी हुई है, माइनस थ्री, माइनस थ्री और टू दिया हुआ है, माइनस थ्री प्लस टू, तो यानी पहला अदद प्लस और माइनस है, तो प्लस माइनस कहाँ पे, यहाँ पे, ये तो प्लस प्लस है, ये माइनस प्लस है, ये माइनस माइनस है, प्लस माइनस प्लस माइनस, यानी नुक्ता ए मुरब्बा फोर में, यहाँ पे नुक्ता ए हो गया। ए के आगे क्या लिख देने का, ये रबा रोबा फोर में है, ए जो है वो रोबा फोर में है। अच्छा, नुक्ता B minus five minus two दिया हुआ है, नुक्ता B minus five minus two, तो दोनों माइनस माइनस है, तो ये तो प्लस प्लस है, ये माइनस प्लस है, ये माइनस माइनस, यानी नुक्ता बी यहाँ पे है, रोबा फोर में है, रोबा थ्री में है। उसी तरीके से जो है हर एक नुक्ता बन जाएगा अब यहाँ पे, बहुत आसानी से बन जाएगा। ठीक है, इसको अपन लोग यहाँ पे इसी यहीं पे आ, इसकी ज़रूरत नहीं है, यहाँ पे कर लेते हैं। हाँ, तीसरा नुक्ता क्या था, तीसरा नुक्ता है अपना के 3.5 1.5, यानी ये भी प्लस में, 3.5 प्लस में है, 1.5 ये भी प्लस में है, यानी प्लस प्लस में, प्लस प्लस कहाँ पे, यहाँ पे, यानी रोबा वन में है, नुक्ता के रोबा वन में है, यहाँ पे के नुक्ता आ गया। अच्छा, उसके बाद में नुक्ता डी प्लस, यानी प्लस टू प्लस टेन, यानी प्लस प्लस में है, प्लस प्लस में, तो यहाँ पे नुक्ता डी भी यहीं पे है, रोबा वन में। अच्छा, उसके बाद में ई थर्टी सेवन थर्टी फाइव, यानी ये भी प्लस में, ये भी प्लस में, प्लस प्लस में, यानी रोबा वन में, नुक्ता ई भी रोबा वन में। नुक्ता F plus fifteen minus eighteen, यानी ये प्लस में, ये माइनस में, प्लस माइनस कहाँ है, ये तो प्लस माइनस यहाँ पे है, यानी नुक्ता एफ रोबा फोर में है, नुक्ता एफ रोबा फोर में है। ओके जी थ्री सेवन, ये भी प्लस में, ये भी प्लस में, प्लस प्लस कहाँ है, प्लस प्लस यहाँ पे है, यहाँ पे आ गया जी, जी भी इसी में आ गया।
ओके, नुक्ता एच ज़ीरो माइनस फाइव, यानी नुक्ता एच का एक्स मुहद्दिद ज़ीरो है, वाई माइनस फाइव है, यानी वाई महवर पे है। नुक्ता एच वाई महवर पे, वाई महवर पे नुक्ता एच। नुक्ता एम ट्वेल्व ज़ीरो, ट्वेल्व यानी पहला एक्स महवर इसका ट्वेल्व, वाई महवर ज़ीरो, यानी ये एक्स महवर पे है। एम जो है एक्स महवर पे है, एक्स महवर पे है नुक्ता एम। अच्छा, एन ज़ीरो नाइन, एक्स महवर ज़ीरो है, वाई महवर नाइन है, वाई महवर नाइन है, नहीं ये वाई महवर पे है। अच्छा, D zero two point five, X महवर इसका ज़ीरो है, वाई महवर टू पॉइंट फाइव, वाई महवर पे है। जो जो महवर की वैल्यू दी रहेगी वही महवर पे है। एक्स महवर की ज़ीरो दी हुई है तो एक्स महवर पे है ही नहीं, वो वाई महवर पे दी हुई है, चाहे प्लस में दी हो चाहे माइनस में हो चाहे पॉइंट में हो, किसी में भी हो, लेकिन ये वाई महवर पे। अच्छा, नुक्ता Q minus seven minus three, minus minus पे है, कहाँ है माइनस माइनस? यहाँ पे माइनस माइनस, यानी यहाँ पे नुक्ता क्यू है रोबा फोर। इस तरीके से ये सवाल अपना हल हो गया, अपने को सारे नुक्ते पता चल गए। तो इसको अच्छे से ऐसा टेबल बना लेने का, कैसे, पहले ये ऐसा रफ में बना लेने का, ये बना लिए ये बना लिए, उसके बाद में फिर यहाँ अपने हिसाब से ऐसा एक टेबल बना लेने का, जैसे नुक्ता लिख लिए यहाँ पे, यहाँ पे हम बताते हैं जवाब कैसे लिखने का उसका एग्ज़ाम में। यहाँ पे एक ऐसा टेबल बना लेने का बॉक्स, यहाँ पे नुक्ता लिखने का, हाँ यहाँ पे नुक्ता लिखने का, उसके बाद में नुक्ता ए, जितने भी नुक्ता दिया हुआ है, नुक्ता A minus three minus two D sorry नुक्ता B minus five minus two, जितने हैं सब यहाँ पे चले आएंगे नीचे। अब उनके आगे लिखने का ये उसका मुकाम क्या है, मुकाम नुक्ता ए का माइनस माइनस मुकाम है, माइनस माइनस है तो ये रोबा थ्री में, इसका क्या है, बी क्या है, माइनस फाइव, सॉरी ये ना ये प्लस था, माइनस थ्री और टू था, तो माइनस प्लस में है, माइनस प्लस यानी रोबा टू में है, रोबा टू में आया था। B minus five minus two, दोनों माइनस माइनस यानी रोबा थ्री। सारे ऐसे लिखने का, उनके सामने उनके लिखते चले जाने का। इस तरीके से सवाल हल हो कर देने का, फुल नंबर मिलेगा इंशाल्लाह।